श्री कृष्ण कहते हैं, उदय किसी का भी अचानक नहीं होता। सूर्य भी धीरे धीरे निकलता है और ऊपर उठता है। धैर्य और तपस्या जिसमें है, वही संसार को प्रकाशित कर सकता है। आप चाहकर भी लोगों की धारणा नहीं बदल सकते। उन्हें जो सोचना है वह सोचेंगे। इसलिए आप भी सुकून से अपनी जिंदगी जिएं और खुश रहें। बुराई बड़ी हो या छोटी, हमेशा विनाश का कारण बनती है, क्योंकि नाव में छेद छोटा हो या बड़ा, नाव को डुबो ही देता है। यदि आप उदास हैं तो आप अतीत में जी रहे हैं, यदि आप चिंतित हैं तो आप भविष्य में जी रहे हैं, और यदि आप शांति में हैं तो आप वर्तमान में जी रहे हैं। हम जो भी कर्म करते हैं उसका फल हमें ही भोगना पड़ता है, इसलिए काम करने से पहले विचार अवश्य कर लेना चाहिए। जो जिंदगी से लड़ा है वही जीवन में आगे बढ़ा है। किस्मत को जिसने कोसा है वह आज भी वहीं खड़ा है। श्री कृष्ण कहते हैं, उचित समय पर पिए गए करवे घूंट सदैव जीवन मीठा कर दिया करते हैं। क्रोध को प्यार से, बुराई को अच्छाई से, स्वार्थ को उदारता से और झूठे व्यक्ति को सच्चाई से जीता जा सकता है। श्री कृष्ण कहते हैं, कभी जल्दी मत कीजिए, सब कुछ चुपचाप और शांत भावना से कीजिए। किसी भी बात के लिए अपनी आंतरिक शांति मत खोइए, भले ही आपकी पूरी दुनिया परेशान हो। जरूरत से ज्यादा आराम और जरूरत से ज्यादा प्रेम इंसान को अपाहिज बना देता है। श्री कृष्ण कहते हैं, जीवन में सबसे बड़ा दुख बीता हुआ सुख देता है। शब्द और व्यवहार ही इंसान की असली पहचान होते हैं। रुतबे और हैसियत का क्या, ये आज हैं कल नहीं। मोह इतना ना करें कि बुराइयां छिप जाएं और घृणा इतना ना करें कि अच्छाइयां देख ही ना पाएं। किसी गलत रास्ते पर तेजी से दौड़ने से बेहतर है सही रास्ते पर धीरे धीरे चलना। श्री कृष्ण कहते हैं, पाना और खोना तो भाग्य की बात है, मगर चाहते रहना तो अपने हाथ में है। कान के कच्चे और शंकाग्रस्त लोग सच्चे सुख में भी दुख भोगते हैं। परेशानी में कोई सलाह मांगे तो सलाह के साथ अपना साथ भी दीजिए, क्योंकि सलाह गलत हो सकती है, साथ नहीं।
श्री कृष्ण कहते हैं, अच्छाई और बुराई दोनों हमारे अंदर ही हैं। हम जिसका प्रयोग अधिक करते हैं वही निखर के आता है और उसी से हमारा व्यक्तित्व बनता है। खुश रहना है तो जिंदगी के फैसले अपनी स्थिति को देखकर लें, दुनिया को देखकर नहीं, क्योंकि दुनिया को देखकर जो फैसले लेते हैं वो हमेशा दुखी ही रहते हैं। नकारात्मक विचारों का आना तय है, परंतु यह आप पर निर्भर करता है कि आप उन्हें कितना महत्व देते हैं। श्री कृष्ण कहते हैं, लोग आपके बारे में अच्छा सुनने पर शक करते हैं और बुरा सुनने पर तुरंत यकीन कर लेते हैं। याद रखिएगा, जिस डर से आत्मविश्वास की हानि होने लगे उस डर का अंत करना जरूरी हो जाता है। बुद्धिमान व्यक्ति चुप रहता है, समझदार बोलता है और मूर्ख बहस करते हैं। श्री कृष्ण कहते हैं, असंभव शब्द का प्रयोग केवल कायर करते हैं। बुद्धिमान और ज्ञानी अपना मार्ग खुद बनाते हैं। किसी पर ज्यादा नाराज होने से बेहतर है कि अपने जीवन में उसकी अहमियत कम कर दीजिए। ऐसे ही शानदार वीडियो के लिए आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। आपको आज का यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। जल्द मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।